Hello everyone, welcome back to my channel. तो थंबनेल देखकर तो आप समझ ही गए होंगे कि आज हम सिंपल नेक की कटिंग और stitching सीखेंगे। जो beginners है ना, उनके लिए तो ये बहुत ही स्पेशल होने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिए। अगर जिनको मतलब बिल्कुल भी नेक की कटिंग और stitching किस तरीके से करना नहीं आता है तो इस वीडियो को देखने के बाद वो सीख जाएंगे। मैंने सिंपल क्या करा, सूट की कटिंग कर ली और एक फैब्रिक के ऊपर बुकरम पेस्ट कर लिया है। तो अब नेक को किस तरीके से शेप देना है, सिलाई करना है, वो सारा हम देख लेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है, छोटी सी है, तो बस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। जो मैंने बुकरम लगाया हुआ है उस वाले उस वाले एरिया तक मैं बुकरम को कट कर ले रही हूँ, बाकी एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है अलग कर दे रही हूँ कट करके। तो इस तरीके से रख लेने के बाद मिड से हमें फ़ोल्ड कर लेना है और फोल्ड कर लेने के बाद निशान लगाएंगे। गले की जो चौड़ाई होती है ना वो तीन इंच होती है। जब बच्चों वगैरह को आप निशान लगाएंगे ना गले की चौड़ाई कितनी रखें तो उसमें ढाई इंच आप रखना और बाकी बड़ों के लिए तीन इंच रखेंगे। अब गहराई इस तरीके से नापना है तिरछा रख के। तो यहाँ पे साढ़े छः इंच रख रही हूँ मैं, आप अपने अकॉर्डिंग मेजरमेंट इसकी घटा और बढ़ा सकते हैं। एक बार और हम फिर ऊपर से जहाँ पे हमने तीन इंच चौड़ाई का निशान लिया था वैसे वहीं से रखते हुए ना फिर से निशान लगाएंगे और ऊपर पाँच इंच पे। पहले मैंने साढ़े छः इंच पे निशान लगाया था, अब पाँच इंच पे निशान लगाया। सीधा रखने पे देखिए चार इंच आ रहा है, तो चार इंच इस तरीके से मिला लूँगी मैं ये, और इसको ऊपर से भी मिला लेंगे हम इन लाइंस को। चौड़ाई इसकी तीन इंच है तो इन लाइंस को भी ऐसे मिला लेंगे। और एक हमने साढ़े छः इंच पे नीचे लगाया था निशान, तो ऊपर वाले पार्ट को हमें शेप देना, फिर नीचे वाले पार्ट को हम शेप देंगे। तो यहाँ पे डेढ़ इंच का पहले तो मैं निशान लगा रही हूँ मिड में किनारी से, और यहीं से इसको राउंड करेंगे। इससे क्या होगा ना, इजी हो जाएगा राउंड शेप देने में, इस तरह से। तो ये हमने शेप दे दिया और इस तरीके से आप भी राउंड शेप दे सकते हैं और जो भी आप नेक का डिज़ाइन बनाना चाहें ना, और इस तरीके से अप्लाई करके आप बना सकते हैं। तो ये डेढ़ इंच रखा हुआ है यहाँ से। अब नीचे देखिए जो बचा हुआ है ना साढ़े छः इंच हमने निशान लगाया था, इसके पास हमें पहले आधा इंच का निशान लगाना है इस तरह से, इतने में, और इसको मिला देना है। ये हो गया। नीचे से हल्का सा वी शेप आ रहा है इसमें। अब यहाँ पर एक इंच की चौड़ाई दूंगी इस तरह से, नीचे रख देंगे इसको, नीचे तक इसे मिला लेना होगा ऐसे। और उसके बाद जब हम इसकी कटिंग करेंगे ना तो हाफ इंच का कम से कम मार्जिन रखते हुए कटिंग करना है, क्योंकि इसको हमें फोल्ड भी करना होगा किनारी। इस तरीके से हमने कटिंग कर लिया है और मिड में भी एक कट का निशान लगा देंगे। और ऐसे ही इसको फिर रख लेने के बाद दूसरी साइड से फोल्ड करके थोड़ा सा टैप टैप करके दूसरी साइड ना इसका भी सेम निशान आ जाएगा जब ऐसे आप हाथ से मारोगे तो। और दूसरी साइड भी इसको फिर निशान बना लेना है इस तरह से। ये देखिए हल्का हल्का डिज़ाइन आ गया और इसको भी फिर ऐसे ही मिला लेना है।
तो नेक की जो मे, जो मेजरमेंट लेना था और जो निशान लगाना था वो तो मैंने बता दिया और अब इसको स्टिच कैसे करना है वो भी देख लेते हैं। और हाफ़ इंच का हमने जो मार्जिन दिया ना, सबसे पहले हम उसे सिलेंगे, किनारी इसकी सिलेंगे और बहुत इजी है, आसानी से सिल सकते हैं इसको आप। तो हल्का हल्का ऐसे दबाते हुए पहले तो इसे सिल लेना है, बाद में ना जब हम पूरा neck design रेडी कर लेंगे तो इसमें सिलाई हो जाएगी। किनारे पे ऐसे कट लगा देना ताकि फोल्ड करने में आसानी हो। इस तरह से इसे फोल्ड कर लेंगे और नीचे से भी इस तरीके से इसका किनारे अच्छे से देख के फोल्ड कर लेंगे ताकि जब इसमें तुरपाई करो तो फिनिशिंग अच्छी आए। और किनारे से इसमें कट लगा लेंगे। कट लगाना ज़रूरी है, जब भी कोई तिरछा कपड़ा होता है ना या राउंड शेप वगैरह का होता है ना, आपको छोटे छोटे कट्स लगाने ज़रूरी ताकि आसानी से वो फोल्ड हो जाए। वहीं पर अगर अगर कपड़ा सीधा होता है ना तो कट लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो ईजीली सीधा सीधा फोल्ड हो जाता है। ये किनारी हमने सिल दी है, पीछे से इस तरीके से दिख रहा है और आगे से ऐसे नेक शेप दिख रहा है। इसके ऊपर बस हमें stitching चलानी है। तो सिंपली जो हमने नेक के सूट की कटिंग करी है ना, उसका सीधा वाला पार्ट हमें ऊपर रखना है, मिड का ध्यान रखना है। मिड में या तो आप छोटा सा कट लगा लें, छोटा सा कट लगा लिया मिड में मैंने, ये देखिए, और ऐसे इसमें लगा रखा है। दोनों को मिला के रख लेंगे। चाहे तो आप पहले पिन अप कर लें अगर आप बिगिनर हैं तो, कहीं थोड़ा थोड़ा दूरी में पूरे में पिन अप कर लें। मैं इसमें मिड में सिलाई चला दे रही हूँ ऊपर तक, थोड़ा बस यहीं तक मैं सिलाई चला के छोड़ दूँगी। अब बाद में जब ये कटिंग करेंगे ना हम नेक बन जाने के बाद, तो ये खुद ही अलग हो जाएगा। तो अब इससे क्या होगा ना, इधर उधर नहीं होगा, फिक्स रहेगा। अब बस जो हमने निशान लगाया हुआ है गले के शेप का, डिज़ाइन का जो भी है, उसके ऊपर बस हमें इसे धीरे धीरे सिलाई लगाना है, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना वरना शेप बिगड़ जाएगा इसका। तो एकदम जैसे राउंड शेप है, वी शेप है, बिल्कुल उस तरीके से इसको देना है। और जितना निशान लगाया हुआ है ना जहाँ तक, बिल्कुल उसी के ऊपर चलाना, उससे एक्स्ट्रा नहीं चलाना, वरना एक साइड का शेप अलग होगा और दूसरी साइड का शेप अलग होगा। तो ये ऑलमोस्ट जो नेक है रेडी हो गया है। अब यहाँ पे इसे मैं पक्का कर लूँगी और उसके बाद जब हम इसकी कटिंग करेंगे ना तो कम से कम हाफ़ इंच का गैप देते हुए कट करेंगे, हाफ़ इंच से थोड़ा सा कम का गैप देते हुए। पीछे से इस तरीके से नज़र आ रहा है। अब इसको कट कर लेंगे। सूट का सीधा वाला पार्ट मैंने ऊपर रखा हुआ था, ये देखिए इस तरह से।
अब इसमें हमें छोटे छोटे कट्स लगाने हैं। पहले तो बीच में सीधा लगाना था, इतना ऐसे कट लगाना है कि जो सिलाई हमने लगाई है वो ना कट जाए, उसे थोड़ा सा आगे ही ऐसे छोटे छोटे कट्स लगा देने हैं ताकि जब इसको पलटे तो आसानी हो जाए। अब इसको अंदर की साइड पलट लेंगे हाथ से दबा दबा के, और आयरन करना चाहो तो आयरन कर सकते हो और अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। और जो नुकीली जहाँ पे जगह होती है जहाँ पे नोक निकल रही है उसको किसी नुकीली चीज़ से आप कर दोगे ना अंदर की साइड अच्छे से, तो फिर उसमें फिर फिनिशिंग अच्छी आ जाती है, उसका शेप अच्छे से बाहर आ जाता है। तो इस तरीके से इसको शेप दे लेंगे। तो ये फाइनल इसका जो लुक है रेडी हो गया। पीछे से इसमें तुरपाई करना होगा और इसके किनारे किनारे पे ना, या ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पर आप चाहें तो सिलाई भी चला सकते हैं। मैं यहाँ पे सिलाई नहीं चला रही हूँ, ऐसे ही रहने दे रही हूँ, और आप चाहें तो सिलाई चला सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और पीछे तो तुरपाई हो जाएगी। तो ये आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much.